गुड इवनिंग हमारे Class-12 के प्यारे बच्चों। आज हम लोग चलेंगे प्यारे बच्चों आपका Prose का जो आठवां चैप्टर चला है GoingPlaces के लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चन देखेंगे। जितने भी इसमें प्यारे बच्चों आपके लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चन दिए हुए, आज हम लोग सभी लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चन देखेंगे। और इसके पहले प्यारे बच्चों इस चैप्टर का हमने हिंदी एक्सप्लेनेशन मीन्स हिंदी व्याख्या करा चुके हैं, इसका रेफरेंस कॉन्टेक्स्ट एक्सप्लेनेशन करा चुके हैं, इसके शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन को करा चुके हैं। इसके साथ साथ प्यारे बच्चों अभी तक आपका सिलेबस का Prose का सात चैप्टर पूरी तरह से कंप्लीट हो चुका है। ये आपका आठवां और अंतिम चैप्टर चल रहा है। और पोएट्री वाले सेक्शन में प्यारे बच्चों आपकी छह पोएम दी थी, सभी पोएम आपकी कंप्लीट हो चुकी है। और विस्तार से प्यारे बच्चों आपका तीन चैप्टर कंप्लीट हो चुका है। तो यदि इसमें से आपका कुछ भी छोटा हो तो आप चैनल की प्लेलिस्ट में जाइए, प्लेलिस्ट में जाएंगे तो आपकी अपनी प्लेलिस्ट बनी है UP board class twelfth English new syllabus करके आपकी अपनी प्लेलिस्ट बनी है प्यारे बच्चों। उसमें से जहां से भी आपका छोटा है आप वहां से जो है जाकर के पूरा कर सकते हैं। सारी क्लासें प्यारे बच्चों एक शेड्यूल वाइज लगी हुई है। तो जल्दी से आ जाते हैं आज की टॉपिक से हम लोग जल्दी से जुड़ जाते हैं, इसके लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चन को जल्दी से देख लेते हैं। प्यारे बच्चों यहाँ पर देखिए आपके लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चन दिए हुए हैं, इसमें सात क्वेश्चन दिए हुए हैं। आज हम लोग सभी सातों लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चन का उत्तर देखेंगे। तो पहले क्वेश्चन पे चलते हैं प्यारे बच्चों, पहले क्वेश्चन पे चलते हैं। और पहले क्वेश्चन पे चलने से पहले जो भी बच्चे चैनल पे पहली बार आए चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे, वीडियो को लाइक कर देंगे और Class-12 के सभी बच्चों में और शेयर करेंगे। ये आपकी जिम्मेदारी है, Class-12 के सभी बच्चों में वीडियो को शेयर करना है। तो हम लोग पहले क्वेश्चन पे चलते हैं और पहले क्वेश्चन पे देखिए ऊपर क्या दिया हुआ है, answer the following question is not more than one fifty, uh, 150 words। जो आपको उत्तर देने 150 शब्द से अधिक नहीं होनी चाहिए। इस बात को आप ध्यान दे, ध्यान देंगे। इसमें दिया है is not more than 150 words, 150 शब्द से अधिक नहीं होना चाहिए। आप लोग कहते हैं कि सर जी कम शब्दों में लिखाए हुए हैं, छोटा हो गया है, तो आप लोग उससे टेंशन ना लिए करिए। 150 से अधिक जो है नहीं आपको लिखना है, कम में आप 100 में हो जा रहा है तब भी कोई दिक्कत नहीं, 100 वर्ड में भी आपका उत्तर परफेक्ट माना जाएगा। तो पहले क्वेश्चन पे आ जाते हैं प्यारे बच्चों, हम लोग पहला क्वेश्चन देखते हैं। Who were Sophie and Jancy? Sophie और जेंसी कौन थी? Who were कौन थी? Sophie and Jancy में सोफी और जेंसी कौन थी? और दूसरा क्वेश्चन पहले में पूछा है how did they belong, means वे कैसे संबंध रखती थी, and how were their financial condition, और उनकी वित्तीय स्थिति कैसी थी, मींस उनकी आर्थिक स्थिति कैसी थी। फाइनेंशियल फाइनेंशियल मींस होता है आर्थिक, उनकी आर्थिक स्थिति कैसी थी। तो प्यारे बच्चों इसमें तीन क्वेश्चन पूछा है। पहले क्वेश्चन में तीन क्वेश्चन पूछे हुए हैं कि who were Sophie and Jancy, Sophie और जेंसी कौन थी, और how did they belong means वे कैसे संबंध रखती थी, and how were their financial financial condition, उनकी आर्थिक स्थिति कैसी थी। तो प्यारे बच्चों इसमें तीन क्वेश्चन पूछा है, तीनों को हम लोग एक एक क्वेश्चन का, तीनों का एक ही क्वेश्चन में एक एक करके जल्दी से उत्तर हम लोग देखते हैं। पहले क्वेश्चन का जल्दी से प्यारे बच्चों हम लोग उत्तर की तरफ बढ़ते हैं। यहाँ पर देखिए प्यारे बच्चों आपका Flamingo Prose chapter eight GoingPlaces UP board English class twelve class twelve और लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चन देखिए। और यूट्यूब हो गया आपका Diamond Academic Classes, आपके चैनल का नाम क्या हो गया, Diamond Academic Classes. तो देखिए प्यारे बच्चों यहाँ पर आपको पहला क्वेश्चन दिख रहा होगा, जल्दी से हम लोग पहले क्वेश्चन का उत्तर देखते हैं। आपका यहाँ पर जो है पहला क्वेश्चन दिख रहा होगा कि who were Sophie and Jancy, how did they belong and how were their financial condition. तो प्यारे बच्चों पहला क्वेश्चन इसमें जो दिया हुआ है, पहला हम लोग उसका उत्तर देख लेते हैं। Who were Sophie and जेंसी, सोफी और जेंसी कौन थी? तो जल्दी से हम लोग इसका उत्तर देख लेते हैं, फिर एक एक करके हम लोग इसके तीनों का उत्तर देखेंगे। तो सोफी और जेंसी कौन थी, इसका उत्तर देखते हैं। Sophie and Jansie were friends. Sophie और जेंसी कौन थी? दोस्त थी, एक दूसरे की क्या थी? फ्रेंड्स थी, मीन्स दोस्त थी। आगे है Sophie was a dreamer. Sophie Sophie एक स्वप्न देखने वाली थी। Who enjoyed creating her own fantasy world using her imagination. आप ध्यान देना, हु एंजॉयड जो आनंद लेती थी, क्रिएटिंग मीन्स बना करके, हर ओन फैंटेसी मीन्स अपनी स्वयं की कल्पना, फैंटेसी मीन्स होता है कल्पना, जो अपनी स्वयं की कल्पना बना करके आनंद लेती थी, वर्ल्ड मीन्स उस संसार का, यूजिंग हर इमेजिनेशन मीन्स अपनी कल्पना का प्रयोग करके। मीन्स सोफी एक जो है, सोफी एक ऐसी जो है ड्रीमर थी, मीन्स ऐसे कल्पना देखने वाले, ऐसे स्वप्न देखने वाली लड़की थी जो स्वयं की दुनिया बना करके उसका आनंद लेती थी। Jansie on the other side, दूसरी तरफ जेंसी वाज मोर प्रैक्टिकल, वह प्रैक्टिकल थी, एंड रियलिस्टिक और वास्तविक थी, देन सोफी मीन्स सोफी की तुलना में। मीन्स ये जो है प्रैक्टिकल थी और रियलिस्टिक थी, मीन्स वास्तविक दुनिया में रहने वाली कौन थी? सोफी जो है जेंसी थी। सोफी कल्पना की दुनिया में रहने वाली थी और जेंसी रियलिस्टिक चीजों के बारे में रहती थी, मीन्स जो वास्तविकता रहती थी उसी में रहती थी। तो प्यारे बच्चों ये तो हो गया सोफी और जेंसी कौन थी। अब दूसरा क्वेश्चन इससे पूछा है how did they belong, means वे कैसे संबंध रखती थी। तो कैसे संबंध रखती थी प्यारे बच्चों? वे मिडिल क्लास से बिलोंग करती थी ना, तो क्या हो जाएगा, they belong to a lower class, lower middle class family. वे जो है निम्न मध्यवर्गीय परिवार से क्या करते थे, बिलोंग करते थे। मीन्स जो है सोफी और जो है Jansie lower middle class family से क्या करती थी, बिलोंग करती थी। मीन्स लोअर मीन्स निम्न, मिडल मीन्स मध्यवर्गीय, क्लास फैमिली मीन्स जो है इनका रेपुटेशन की बात हो गई, मीन्स इनका मध्यवर्गीय जो है परिवार से क्या करते थे, ये बिलोंग करती थी। कौन कौन? सोफी एंड जेंसी। तो ये तो प्यारे बच्चों क्वेश्चन का उत्तर हो गया how does they belong means वे कैसे संबंध रखती थी। और जो इसमें पूछा है how were their financial condition, उनकी फाइनेंशियल कंडीशन कैसी थी, मीन्स वित्तीय स्थिति कैसी थी, उनकी आर्थिक स्थिति कैसी थी। तो इसका उत्तर देखते हैं प्यारे बच्चों, फाइनेंशियल फाइनेंशियल कंडीशन उनकी कैसी कैसी थी। Their financial condition were not good, उनकी जो है आर्थिक स्थिति बहुत अच्छी नहीं थी, क्योंकि उसके ऊपर तो हमने बताया कि लोअर मिडिल क्लास से बिलोंग करते थे, तो जाहिर सी बात है उनकी आर्थिक स्थिति बहुत अच्छी नहीं थी। As both were earmarked means जैसा कि दोनों को पहले से निश्चित कर दिया गया था for the biscuit factory means biscuit factory में कार्य करने के लिए। उन्हें जो है इनकी फाइनेंशियल कंडीशन अच्छी नहीं थी, तभी तो इन्हें बिस्किट फैक्ट्री में काम करने के लिए पहले से निश्चित कर दिया गया था। Sophie's father worked in a shop, Sophie के पिता एक दुकान में काम करते थे। And her brother Geoff was an apprentice mechanic, और उसका भाई जियोफ जो है एक प्रशिक्षु मैकेनिक था।
Due to crisis of money, पैसे की कमी की वजह से Jancy wished Sophie would not dream big things. Jancy जो है इच्छा करती थी सोफी इतनी बड़ी बड़ी चीज़ों के बारे में स्वप्न न देखे। Jancy said it is only a few month away, केवल कुछ ही महीने बचे हुए हैं। So you really should be sensible, तुम्हें क्या हो जाना चाहिए, समझदार हो जाना चाहिए। यह जेंसी कहती है कि जो है कुछ ही महीने बचे हुए हैं स्कूल खत्म होने में, अब तुम्हें क्या हो जाना चाहिए, समझदार हो जाना चाहिए। तो प्यारे बच्चों इसमें तीन क्वेश्चन पूछा था, तीनों क्वेश्चन का हम लोग एक एक करके जो है उत्तर देख लिए। इससे पहला क्वेश्चन पूछा था सोफी और जेंसी कौन थी, दूसरा वे कैसे संबंध रखती थी, तीसरा जो है उनकी फाइनेंशियल कंडीशन कैसी थी। तो प्यारे बच्चों इसका, प्यारे बच्चों इसका फिर से उत्तर देख लो। Sophie and Jancy were friends. Sophie was a dreamer who enjoyed creating her own fantasy world using her imagination. Jancy on the other side was more practical and realistic than Sophie. They belong to a lower middle class family. Their financial condition were not, uh, not good as both were earmarked for the biscuit, uh, biscuit factory. Sophie father, Sophie's father worked in a shop and her brother Geoff was an apprentice mechanic. Due to crisis of money, Jancy wished Sophie was not dream big things. Jancy said it is only a few months away now, so you really should be sensible. अब तुम्हें क्या हो जाना चाहिए, समझदार हो जाना चाहिए। मीन्स जो तुम कल्पना की दुनिया में उड़ रही हो उस कल्पना की दुनिया से बाहर आओ और अपनी वास्तविकता को समझो, क्योंकि हम लोग का जो है ईयर मार्क्ड कर दिया गया है, पहले से निश्चित कर दिया गया है कि काम कहाँ करना है, बिस्किट फैक्ट्री में करना है। इतने हमारे पास जो है पैसे भी नहीं है कि तुम बुटीक को खोल सकोगे। तो इसलिए जो है, इसलिए जो है वो क्या करती है, एक कल्पना की दुनिया में रहती है। तो उसी चीज़ को यहाँ पर दिखाया गया है। तो प्यारे बच्चों ये हो गया आपका पहले क्वेश्चन का एकदम बेहतरीन सा उत्तर हो गया। जितनी जरूरत थी जो है तीन क्वेश्चन पूछे थे, तीनों में जितनी की जरूरत थी हमने उतना ही लिखा हुआ है, ज़्यादा एक्स्ट्रा लिखने की कोशिश नहीं किए हुए हैं। तो प्यारे बच्चों इस प्रकार से पहला क्वेश्चन कंप्लीट होता है। आप लोग नोट्स में लिखते चलिए। चलते हैं सेकंड क्वेश्चन की तरफ। और सेकंड क्वेश्चन की तरफ बढ़ने से पहले जो भी बच्चे चैनल पे पहली बार आए हैं चैनल को सब्सक्राइब करेंगे, वीडियो को लाइक करेंगे और Class-12 के सभी बच्चों में शेयर और करेंगे। प्यारे बच्चों ये आपकी जिम्मेदारी है। तो जल्दी से हम लोग दूसरे क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, देखते हैं दूसरा क्वेश्चन क्या है। प्यारे बच्चों यहाँ पर देखिए दूसरा क्वेश्चन क्या दिया हुआ है। दूसरे क्वेश्चन की तरफ हम लोग बढ़ते हैं। What was Sophie's dream, Sophie के सपने क्या थे, मीन सोफी के सपने क्या थे, ड्रीम्स उनके उसके क्या थे। What was Sophie's dreams, Sophie के सपने क्या थे। What was the irony in Sophie's life, और सोफी के जीवन में विरोधाभास क्या था, मीन्स आयरोनी क्या था जो है। तो यही पूछा है। इसमें दो क्वेश्चन पूछे हुए हैं। What was, what were Sophie's dream, Sophie के, सोफी के सपने के कौन थे, कौन कौन से थे, अर्थात सोफी के सपने कौन कौन से थे। What was the irony in Sophie's life, Sophie के जीवन में कौन से व्यंग्यात्मक है, अर्थात कौन सा विरोधाभास है। एक क्वेश्चन नंबर प्यारे बच्चों दो में पूछे हुए हैं। तो जल्दी से हम लोग देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर दो का उत्तर क्या होगा।
प्यारे बच्चों यहाँ पर देखिए क्वेश्चन नंबर दो आपका दिया है, what was Sophie's dreams, what was the irony in Sophie's life. तो पहले क्वेश्चन का उत्तर देखते हैं कि what was Sophie's dreams, Sophie के सपने क्या क्या थे। तो क्या हो जाएगा, Sophie was a teenage girl, Sophie एक किशोरावस्था की लड़की थी, from a middle class family में मध्यवर्गीय परिवार से, मध्यवर्गीय परिवार से सोफी एक जो है टीनेज लड़की थी, अर्थात किशोरावस्था की लड़की थी। Who dreams of being either a manager, जो सपने देखती है एक मैनेजर बन जाने का, आर एन एक्ट्रेस या फिर जो है एक अभिनेत्री बन जाने का, आर अ फैशन डिजाइनर या फिर एक फैशन डिजाइनर बन जाने की जो सपने देखती है। शी आल्सो विशेष, वह यह भी इच्छा करती है to have a own boutique, उसका स्वयं का एक बुटीक होगा, बट विदाउट अर्निंग मनी, जो है लेकिन इसके लिए जो है बिना पैसा कमाए, are having the necessary qualification, या फिर जो है जितनी आवश्यकता होती है उतने क्वालिफिकेशन की योग्यता के जो है पहले ही वह चाहती है कि उसके पास क्या हो जाए, बुटीक हो जाए। मीन्स बिना कमाए ही वह चाहती है कि उसके पास बुटीक हो जाए और बिना क्वालिफिकेशन की। आगे चलते हैं, ये तो हो गया प्यारे बच्चों, जो है ये हो गया पहला क्वेश्चन का उत्तर हो गया what was Sophie's dreams, Sophie के सपने क्या क्या थे। तो प्यारे बच्चों ये तो हो गया सोफी के सपने हो गए। सोफी के सपने क्या थे, उसका सपना यह था कि वह एक मैनेजर बन जाए या अभिनेत्री बन जाए या फैशन डिजाइनर बन जाए। यह तो जो है उसका एक और सपना था जो है कि वह बुटीक खोले। तो प्यारे बच्चों ये तो हो गए सो, सोफी के सपने हो गए। दूसरा क्वेश्चन पूछा है what was the irony in Sophie's life, Sophie के जीवन में आयरोनी क्या था, विरोधाभास क्या था। तो क्या हो जाएगा, Her father wanted her to take up a job at the biscuit factory, जबकि उसके पिता क्या चाहते थे कि वह एक बिस्किट फैक्ट्री में क्या कर ले, जॉब कर ले, मीन्स नौकरी कर ले। इन सोफीज लाइफ, सोफी के जीवन में दी आयरोनी वाज that, means जो विरोधाभास था कि यह था, she wanted to become a big person, वह एक बड़ी जो है बड़ा पर्सन, बड़े पर्सन होना चाहती थी, but she was out of reality, लेकिन वह वास्तविकता से क्या थी, दूर थी। वह बड़ी बड़ा व्यक्ति तो बनना चाहती थी लेकिन वास्तविकता से दूर थी। यही तो आयरोनी, आयरोनी हो गई। She imagines about meeting of Danny Casey, वह डेनी कैसी से मुलाकात के बारे में सोचती है, कल्पना करती है, but it was not real, लेकिन वह यह वास्तविकता नहीं होती है। मीन्स वह सोचती तो है डेनी कैसी से मिलने की, मीन्स कल्पना तो कर ली है डेनी कैसी से मिली हुई है, मीटिंग है, मीटिंग थी तो, लेकिन जो है यह but it was not real, यह लेकिन वास्तविक नहीं था। सो नो वन ट्रस्ट हर, इसलिए कोई उस पर विश्वास नहीं करता था। तो प्यारे बच्चों ये हो गया, इसमें दो क्वेश्चन पूछे हुए थे, दोनों क्वेश्चन का एकदम सटीक उत्तर हमने दे दिए हुए हैं, जिसका जो सटीक उत्तर हो सकता था उतने ही उत्तर हमने लिखे हुए हैं, बहुत ज्यादा लंबा क्वेश्चन बढ़ाने की कोशिश नहीं किए हुए हैं। फिर से एक बार प्यारे बच्चों देख लो, इसका उत्तर देख लो। Sophie was a teenage girl from a middle class family who dreams of being either a manager or an actress or fashion designer. She also wishes to own a boutique but without earning money or having the necessary qualification. Her father wanted her to take up a job at the biscuit factory. In Sophie's life, the irony was that she wanted to become a big person, but she was out of reality. She be, uh, imagines about meeting up Danny Casey, but it was not real, so no one trust her. तो प्यारे बच्चों ये हो गया आपका क्वेश्चन नंबर दो का एकदम सटीक बेहतरीन सा उत्तर हो गया, एकदम सटीक उत्तर हमने देने की कोशिश किए हुए हैं। अब हम लोग बढ़ेंगे क्वेश्चन नंबर तीन की तरफ। क्वेश्चन नंबर तीन की तरफ बढ़ने से पहले एक ही बात कहेंगे, जो भी बच्चे चैनल पे पहली बार हैं चैनल को सब्सक्राइब करेंगे, वीडियो को लाइक करेंगे, क्लास ट्वेल्थ के सभी बच्चों में शेयर हाउस करेंगे। प्यारे बच्चों ये आपकी जिम्मेदारी है। तो जल्दी से अब हम लोग देखते हैं जो है आपका क्वेश्चन नंबर तीन की तरफ बढ़ते हैं, देखते हैं क्वेश्चन नंबर तीन क्या है प्यारे बच्चों। क्वेश्चन नंबर तीन देखिए प्यारे बच्चों, देखिए क्वेश्चन नंबर तीन क्या है। Give a character sketch of Geoff, means Geoff का चरित्र चित्रण करना है। जियोफ का क्या करना है प्यारे बच्चों, चरित्र चित्रण करना है। Give character sketch of Geoff means Geoff, Geoff का चरित्र चित्रण करना है। तो जल्दी से प्यारे बच्चों हम लोग चलते हैं जो है क्वेश्चन नंबर तीन का एक ही इसमें क्वेश्चन पूछे हुए हैं कि जियोफ का चरित्र चित्रण। तो जल्दी से प्यारे बच्चों हम लोग देखते हैं, इसमें हेडिंग वाइज हमने बनाए हुए हैं। तो जल्दी से देखते हैं क्वेश्चन नंबर तीन का उत्तर क्या होगा। यहाँ प्यारे बच्चों देखिए आपका क्वेश्चन नंबर तीन दिया हुआ है, give character sketch of Geoff, Geoff का कैरेक्टर स्केच करना है। तो क्या हो जाएगा इंट्रोडक्शन में, इसमें क्या हो जाएगा इंट्रोडक्शन, इसमें हमने इसमें हेडिंग वाइज बनाई हुई है। हेडिंग वाइज आपको जो है इसके पहले जितने भी कैरेक्टर स्केच लिखाए हुए हैं किसी में हेडिंग वाइज नहीं किए हुए हैं, इसमें हेडिंग वाइज बनाने की कोशिश किए हुए हैं जिससे आपको आसानी हो। जैसे इसे, इसे आप देखेंगे तो खुद ही आपको समझ में आ जाएगा कि हमने हेडिंग वाइज क्यों बनाए हुए हैं। तो प्यारे बच्चों इसमें जो है कैरेक्टर स्केच में आप इसी तरह से बना के लिख सकते हो कि पहले इंट्रोडक्शन लिखोगे, इंट्रोडक्शन में क्या लिखोगे कि उसके बारे में जिसका कैरेक्टर स्केच लिखना हो उसका उसके बारे में लिखना है। तो क्या हो जाएगा, Geoff was Sophie's older brother, Geoff जो है सोफी का बड़ा भाई था। The oldest child in the family, और परिवार का सबसे बड़ा बच्चा भी था, सबसे बड़ा लड़का भी था। ये सोफी का बड़ा भाई भी था और परिवार का सबसे बड़ा बच्चा भी था, मीन्स लड़का भी था। He was an apprentice mechanic, वह एक प्रशिक्षु मैकेनिक था। तो प्यारे बच्चों ये तो इंट्रोडक्शन हो गया, जियोफ के बारे में इंट्रोडक्शन हो गया, सिंपल से हो गया। जियोफ जो है सोफी का बड़ा भाई था और जो है परिवार का सबसे बड़ा लड़का था और जो है वह एक प्रशिक्षु मैकेनिक था, मीन्स प्रशिक्षु मैकेनिक वह था। तो प्यारे बच्चों ये तो हो गया उसका इंट्रोडक्शन हो गया। अब आगे देखेंगे जो है अगली हेडिंग देखेंगे प्यारे बच्चों, अगली हेडिंग देखते हैं क्या बनाई हुई है। अगली हेडिंग है हिज लव फॉर सोफी, उसका जो प्रेम था सोफी के लिए वो किस प्रकार से प्रेम था, जल्दी से हम लोग देखते हैं इस सेकंड हेडिंग को। His love for Sophie means उसका प्रेम सोफी के लिए। Geoff loved his sister very much, Geoff अपनी बहन को बहुत अधिक क्या करता था, प्रेम करता था। आल्दो ही वाज नोन, यद्यपि वह जानता था that Sophie was day dreamer, Sophie एक दिवा स्वप्न देखने वाली लड़की है, but he always supported her, लेकिन वह उसका हमेशा सपोर्ट करता था, मीन्स सहारा देता था। जानता था जो है कि वह स्वप्न देखने वाली लड़की है, मीन्स विश्वास नहीं करता था, लेकिन फिर भी उसका सहारा हमेशा देता था, सपोर्ट उसे हमेशा करता था। तो प्यारे बच्चों क्या हो जाएगा इसमें, Geoff loved his sister very much although he was a very no, uh, was known and that Sophie was a daydreamer but he always support her. तो आगे चलते हैं प्यारे बच्चों, देखते हैं तीसरी हेडिंग क्या है।
आगे चलते हैं, इसमें देखिए तीसरी हेडिंग क्या बनाई हुई है, हिज रिस्पॉन्सिबिलिटीज मीन्स उसकी जिम्मेदारियां। अब जियोफ की कौन कौन सी जिम्मेदारियां थी हम लोग उसे देख लेते हैं। Geoff was responsible person, Geoff एक जो है जिम्मेदार व्यक्ति था। That's why he worked in a motor factory, इसी वजह से वह एक मोटर फैक्ट्री में क्या करता था, काम करता था as a motor mechanic, means motor mechanic के रूप में। जियोफ जिम्मेदार व्यक्ति था तभी तो जो है काम करता था मोटर मैकेनिक में, परिवार के खर्चे को चलाने के लिए जो है जिम्मेदारी तो उठाया हुआ था, तो इसलिए जो है वो रिस्पॉन्सिबल भी था, मीन्स जिम्मेदार भी व्यक्ति था। तो क्या हो जाएगा, एक हेडिंग हमने बना दिया हिज रिस्पॉन्सिबिलिटीज मीन्स उसकी जिम्मेदारियां। तो क्या हो जाएगा इसमें, Geoff was a responsible person, that's why he worked in a motor factory as a motor mechanic. ये हो गया प्यारे बच्चों आपकी तीसरी हेडिंग हो गई। अब चौथी हेडिंग पे हम लोग चलेंगे, देखते हैं चौथी हेडिंग इसकी क्या बनाई हुई है। Fan of Danny Casey means, और वह डेनी कैसी का क्या था, फैन था, मीन्स प्रशंसक था। तो क्या हो जाएगा, he was a big fan of Danny Casey, वह डेनी कैसी का एक बड़ा प्रशंसक था। He always praised Danny Casey, वह हमेशा डेनी कैसी की प्रशंसा करता रहता था। तो प्यारे बच्चों वो फैन भी हो गया, डेनी कैसी का फैन भी था, तो हमने इसलिए हेडिंग बना दिए। उसके बाद आप लास्ट में कंक्लूजन लिखेंगे। कंक्लूजन ये आपको लिखना जरूरी है प्यारे बच्चों, आप इसी तरह से कंक्लूजन लिखेंगे जैसे हमने लिखा हुआ है। कंक्लूजन मीन्स आपने पूरे के निष्कर्ष निकालने हैं, जो भी आपने अभी तक लिखा है उसका निष्कर्ष क्या होगा, मीन्स इस पूरे जो भी लिखे हुए हैं, जो भी हेडिंग आपने बनाया उसका निचोड़ क्या है, वही कंक्लूजन निष्कर्ष होता है। तो निष्कर्ष में हम लिखेंगे on the basis of this chapter, इस चैप्टर के आधार पे वी कैन से, हम कह सकते हैं Geoff was the best brother, Geoff एक अच्छा भाई था, सन मीन्स पुत्र था, एंड अ रिस्पॉन्सिबल पर्सन और एक जिम्मेदार व्यक्ति था। तो इस चैप्टर के आधार पे हम कह सकते हैं कि जियोफ एक अच्छा भाई था, एक अच्छा पुत्र था और एक जिम्मेदार व्यक्ति था। तो ये हमने कंक्लूजन निकाले इस जो है इस क्वेश्चन के माध्यम से, मीन्स इस जितने भी इसमें हेडिंग डाले हुए हैं उसका हमने निष्कर्ष निकाल करके कंक्लूजन में लिख दिया। आपको वही कंक्लूजन में लिखना होता है। हेडिंग वाइज प्यारे बच्चों हमने इसलिए लिखवाई हुई है हेडिंग वाइज क्योंकि आपको इसमें दो दो लाइन लिखना होती है, आपकी कॉपी पूरी भरी हुई लगती है, लगती है कि पूरी कॉपी भरी हुई है और दो दो लाइन लिखना होता है, और क्योंकि हेडिंग आ जाती है तो उसमें दो तीन लाइन में आपका उत्तर कंप्लीट हो जाता है। तो इसलिए जो है हेडिंग वाइज आप लिखोगे तो आपको आसानी होगी। बस आपको हेडिंग बना के बनाना आना चाहिए, किस प्रकार से उसकी कौन सी हेडिंग बन सकती है, ये आपके अंदर कैपेसिटी होनी चाहिए, आपको हेडिंग बना के लिख सको, तो इसलिए जो है वो आसान हो जाएगा। वैसे से जो है लिखने में भी आपका वैसे बिना हेडिंग के लिखे हुए थे तब भी जो है चीज़ें हो जाती हैं, लेकिन तब उतना बेहतरीन ढंग से नहीं होता, इसलिए हेडिंग बना करके हमने लिखाए हुए हैं जिससे चीज़ें अच्छी भी लगे, देखने में भी अच्छा लगता है और आपका जो है अधिक वर्डिंग भी हो जाता है और आपका कम शब्दों में प्यारे बच्चों उत्तर कंप्लीट हो जाता है। फिर से एक बार इसका रिवीजन कर लेते हैं हम लोग, देखते हैं इसका जो है क्या है, क्वेश्चन नंबर तीन का उत्तर क्या है।
यहाँ देखिए प्यारे बच्चों इंट्रोडक्शन से हमने लिखा है, इंट्रोडक्शन में क्या है, Geoff was Sophie's older brother, the oldest child in the family, he was an apprentice mechanic. उसके बाद सेकंड हेडिंग आपकी थी his love for Sophie, means उसका प्रेम सोफी के लिए। Geoff loved his sister very much, although he was known that Sophie was a day dreamer, but he always supported her. ये प्यारे बच्चों दूसरी हेडिंग हो जाएगी। तीसरी हेडिंग इसकी क्या थी, his his responsibility means उसकी जिम्मेदारियां। Geoff was a responsible person, that's why he worked in a motor factory as a motor mechanic. ये हो गई प्यारे बच्चों तीसरी हेडिंग हो गई। और चौथी हेडिंग हम लोग देख लेते हैं, देखते हैं चौथी हेडिंग क्या है, फैन ऑफ डेनी कैसी, डेनी कैसी का प्रशंसक होना। He was a big fan of Danny Casey, he always praised Danny Casey. ये हो गया आपका फोर्थ हेडिंग हो गया। उसके बाद लास्ट प्यारे बच्चों आपकी हेडिंग क्या है, लास्ट हेडिंग आपकी क्या है, कंक्लूजन में क्या है, On the basis of this chapter we can say Geoff was the best brother, son and a responsible person. तो प्यारे बच्चों ये आपका कंक्लूजन हो गया। तो इस प्रकार से प्यारे बच्चों आपका ये उत्तर कंप्लीट हुआ, मीन्स आपका क्वेश्चन नंबर तीन का उत्तर बेहतरीन ढंग से कंप्लीट हुआ। जितना छोटा से छोटा हो सकता था हमने इतना बेहतरीन ढंग से इसे बनाने की कोशिश की है। अब हम लोग चलते हैं चौथे क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, देखते हैं प्यारे बच्चों आपका चौथा क्वेश्चन क्या है। क्वेश्चन नंबर चार प्यारे बच्चों आपको दिख रहा होगा, यहाँ पर देखिए क्वेश्चन नंबर चार देखिए क्या दिया हुआ है, What were the reactions means क्या प्रतिक्रियाएं थी of Geoff and Sophie's father, means Geoff और सोफी के पिता की क्या प्रतिक्रियाएं थी when they came to know about Danny Casey, जब वह डेनी कैसी के बारे में जाने, मीन्स जब वे डेनी कैसी के बारे में जाने की जो है कि सोफी डेनी कैसी से जाकर के मिली हुई है, तो उनके पिता मीन्स जो है सोफी के पिता और जो है जियोफ मीन्स उसके बड़े भाई का क्या प्रतिक्रिया थी, मीन्स किस प्रकार से जो है व्यवहार किए हुए थे। जब पता चला जो है जियोफ का पता चला कि सोफी जो है डेनी कैसी से मिली थी, तो जियोफ ने कैसे प्रतिक्रिया दिया हुआ था, और उसके बाद जब सोफी के पिता को पता चला कि जो है सोफी डेनी कैसी से मिल करके आ रही है, तो उसके पिता का क्या प्रतिक्रिया था, वो क्वेश्चन नंबर आपको लिखना है प्यारे बच्चों, क्वेश्चन नंबर चार में लिखना है। तो जल्दी से हम लोग देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर चार का उत्तर क्या होगा प्यारे बच्चों। प्यारे बच्चों यहाँ पर देखिए आपका क्वेश्चन नंबर चार लिखा हुआ है, What were the reactions of Geoff and Sophie's father when they came to know about Danny Casey. तो जल्दी से प्यारे बच्चों हम लोग इसका उत्तर देखते हैं। इसका उत्तर क्या हो जाएगा, When Sophie told her brother, जब सोफी ने अपने भाई से बताया, भाई मीन्स जो है जियोफ से, When Sophie told her brother, जब सोफी ने जो है जियोफ से बताया, that she met Danny Casey की उसने क्या बताया था कि वह डेनी कैसी से मिली हुई है। Then जियोफ से, तब जो है जियोफ ने कहा हुआ था, क्या कहा हुआ था, इट्स नेवर ट्रू मीन्स यह कभी सत्य नहीं हो सकता है। मीन्स जब सोफी ने अपने भाई जियोफ से बताया कि वह डेनी कैसी से मिल करके आ रही है, तो जो है उसके भाई ने क्या कहा, इट्स नेवर ट्रू मीन्स यह कभी सत्य नहीं हो सकता है। Geoff did not believe her, Geoff ने उसके पर विश्वास नहीं किया।
Sophie then went on to tell him, Sophie फिर उसके ऊपर बात जो है बताती रही, हिम मीन्स उसे बताती रही, that Cassie had green and gentle eyes, Cassie की आंखें कैसी हैं, हरे रंग की और जेंटल मीन्स एकदम कोमल सी आंखें हैं, and he was not very tall, और वह बहुत लंबा नहीं है। तो मीन्स ये तो रिएक्शन हो गया जो है किसका, जियोफ का रिएक्शन हो गया। जब जो है जियोफ को बताई सोफी, जब जियोफ को बताई तो पहली बार तो जियोफ ने सीधे कहा कि वो जो है उसे विश्वास नहीं हो सकता है या कभी सत्य नहीं हो सकता है। मीन्स कुल मिलाकर के जियोफ भी उसके ऊपर भरोसा नहीं किया हुआ था, ये जियोफ का रिएक्शन हो जाएगा। उसके बाद जो है उसके पिता का रिएक्शन क्या था, जो है जब सोफी के पिता को पता चला कि जियोफ से मिलकर आ रही है, तब उसके पिता का रिएक्शन क्या था, जल्दी से प्यारे बच्चों हम लोग उसे देख लेते हैं। ऊपर तो हम लोग हम लोगों ने देख लिया कि जो है जियोफ का रिएक्शन क्या था, अब हम लोग देख लेते हैं कि जो है सोफी के पिता का क्या रिएक्शन था। तो क्या हो जाएगा, When Geoff told their father, जब जियोफ ने अपने पिता से बताया अबाउट सोफीज मीटिंग में सोफी के मीटिंग के बारे में, और यहां पर ध्यान देना when Geoff told their father है ना, दियर की जगह आप यहां his father कर लेना, या फिर क्योंकि दोनों के संदर्भ में बात किया गया है तो इसलिए यहाँ दियर लगा दिया गया है, आप यहाँ हिज भी कर सकते हो। मीन्स जियोफ, जियोफ ने अपने पिता को बताया था तो आप वहां हिज भी कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है प्यारे बच्चों। तो क्या हो जाएगा, when Geoff told their father about Sophie's meeting, जब जियोफ ने अपने पिता से सोफी के मीटिंग के बारे में बताया था कि सोफी डेनी कैसी से मिल के आई थी, वही हो जाएगा with Danny Casey means Danny Casey से। जब जो है जियोफ ने अपने पिता को बताया कि सोफी जो है क्या कही, डेनी कैसी से मिल के आई है, he did not believe it, उन्होंने इस पे विश्वास नहीं किए, मीन्स उसके पिता भी इस पे विश्वास नहीं किए, एंड सस्पेक्टेड, और उसके ऊपर संदेह किए, it was one of Sophie's wild stories, और उन्होंने संदेह क्या किया कि सोफी की एक और जंगली कहानी है, मीन्स मनगढ़ंत और कहानी है, उन्होंने ऐसा कहा। He was a filled with disdain, वह जो है नफरत घृणा से भर गए, and did not want to encourage her, और उसे प्रोत्साहित नहीं करना चाहते थी, इन एनी वे मीन्स किसी भी तरह से, और सोफी के वे सोफी को वह किसी भी तरह से प्रोत्साहित नहीं करना चाहते थे। So he wanted her to keep herself out of any kind of trouble, इसलिए उन्होंने कहा कि जो है वह हमेशा अपने आप को बचाए रखे, किसी भी प्रकार की समस्याओं से वह अपने आप को बचाए रखे, मीन्स किसी समस्या से बच करके ही रहे, ऐसा कहते हैं उसके पिता। किससे कहते हैं, सोफी से कहते हैं। तो प्यारे बच्चों ये हो गया आपका क्वेश्चन नंबर चार का उत्तर हो गया। फिर से एक बार देख लो जो है क्वेश्चन नंबर चार का उत्तर। क्वेश्चन नंबर चार में पूछा था कि जियोफ का क्या रिएक्शन था और उसके पिता का क्या रिएक्शन था। मीन्स जब उन्हें पता चला कि सोफी डैनी कैसे से मिलके आ रही है तो जियोफ का रिएक्शन क्या था और उसके पिता का रिएक्शन क्या था। तो क्या हो जाएगा, फिर से इसके उत्तर को देख लेते हैं। When Sophie told her brother that she met Danny Casey, then Geoff said it's never true. Geoff did not believe her. Sophie then went on to tell him that Casey had green and gentle eyes And he was not very tall. When Geoff told, uh, told their father about Sophie's meeting with Danny Casey, he did not believe it and suspected it was it was one of Sophie's wild stories. He was filled with disdain and did not want to encourage her in any way. So he warned, warned warn means होता है चेतावनी देना, इसलिए उन्होंने चेतावनी दिया। Her to keep herself out of any kind of trouble, किसी भी समस्या से दूर रखने के लिए इसलिए उन्होंने क्या दिए, चेतावनी दिए। किसे दिए हुए? अपनी बेटी सोफी को उन्होंने चेतावनी दिया कि किसी भी प्रकार से समस्याओं से दूर रहो, अगर इसी प्रकार की इमेजिनेशन बनाती रहोगी किसी न किसी दिन जो है बुरा हो जाएगा, किसी न किसी दिन क्या हो जाएगा जो है अच्छा नहीं होगा सोफी के साथ। इसलिए जो है वह उसे, उसे क्या करते हैं, वार्न करते हैं, मीन्स चेतावनी देते हैं। तो प्यारे बच्चों ये तो हो गया आपका क्वेश्चन नंबर चार का उत्तर हो गया। क्वेश्चन नंबर चार में जितना पूछा था सिर्फ उतने का हमने उत्तर लिखाए हुए हैं, कोई एक्स्ट्रा ज्यादा लिखाने की कोशिश नहीं किए हुए हैं। अब हम लोग बढ़ेंगे क्वेश्चन नंबर पांच की तरफ बढ़ेंगे, देखते हैं प्यारे बच्चों आपका क्वेश्चन नंबर पांच क्या है। जल्दी से हम लोग क्वेश्चन नंबर पांच की तरफ बढ़ते हैं। और क्वेश्चन नंबर पांच की तरफ बढ़ने से पहले जो भी बच्चे चैनल पे पहली बार आए चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक कर लें और Class-12 के सभी बच्चों में शेयर और करेंगे। प्यारे बच्चों ये आपकी जिम्मेदारी है, Class-12 के सभी बच्चों तक वीडियो पहुंच जाना चाहिए। क्वेश्चन नंबर पांच प्यारे बच्चों आपको यहाँ पर दिख रहा होगा। क्वेश्चन नंबर पांच देखिए क्या है, How did Sophie meet Danny Casey, mean Sophie Danny Casey से कैसी मिली, and how did she describe about him, और उसने उसके बारे में कैसे व्याख्या की, डिस्क्राइब की मीन्स व्याख्या की। तो इसमें क्वेश्चन नंबर पांच में पूछा है how did Sophie meet Danny Casey, Sophie Danny Casey से कैसे मिली, and how did she describe about him means वह उसके बारे में कैसे व्याख्या करती है। एक क्वेश्चन नंबर प्यारे बच्चों आपका पांच में पूछा हुआ है। तो जल्दी से हम लोग देखते हैं क्वेश्चन नंबर पांच का उत्तर क्या होगा प्यारे बच्चों। प्यारे बच्चों यहाँ पर देखिए आपका क्वेश्चन नंबर पांच दिया हुआ है, how did Sophie meet Danny Casey, Sophie किस प्रकार से डेनी कैसी से मिली हुई थी, and how did she describe about him, और किस प्रकार से उसके बारे में व्याख्या की। तो पहले देखते हैं सोफी किस प्रकार से प्यारे बच्चों जो है डेनी कैसी से मिली हुई थी। तो क्या हो जाएगा इसका उत्तर, Sophie met Danny Casey, Sophie Danny Casey से मिलती है इन दी आर्केड मीन्स बाजार में, सोफी बाजार में डेनी कैसी से मिलती है। व्हेन सोफी मेट हिम, जब सोफी उससे मिलती है, शी आस्क्ड, वह पूछती है, एक्सक्यूज मी मीन्स मुझे माफ करिए, but are not you Danny Casey, क्या तुम डेनी कैसी नहीं हो। उसे पूछती है कि तो क्या तुम डेनी कैसी नहीं हो। And he looked sort of surprised, वह थोड़ा सा आश्चर्यचकित होकर के देखता है। And he said yes that's right, वह कहता है कि हाँ यह बात सही है, अर्थात मैं ही क्या हूँ, डेनी कैसी हूँ। She asked him for an autograph, वह उससे एक ऑटोग्राफ के लिए कहती है, फॉर लिटिल डेरेक मीन्स छोटे डेरेक के लिए, मीन्स अपने छोटे भाई डेरेक के लिए वह एक ऑटोग्राफ मांगती है। But he neither had paper nor a pen, means लेकिन दोनों के पास जो है न तो पेन थी जो है, न तो जो है पेपर था, कागज था। So they talked about a bit about clothes in Roy's windows. इसलिए वे बातें करते हैं, थोड़ा बहुत बातें करते हैं किसके बारे में, क्लॉथ्स उन कपड़ों के बारे में, रॉयस विंडो मीन्स जो रॉयस की खिड़की के पास पड़े हुए थे उन कपड़ों के बारे में वे क्या करते हैं, बातें करते हैं। तो प्यारे बच्चों ये तो हो गया कि सोफी किस प्रकार से डेनी कैसी से मिली हुई थी, किस प्रकार से कन्वर्सेशन हुई थी, ये तो उसके बारे में हो गया। अब उसके बाद इसमें क्वेश्चन पूछा है कि how did she describe about him, वह उसके बारे में व्याख्या कैसे करती है, कैसे जो है बताती है कि सोफी जो है डेनी कैसी के बारे में क्या क्या चीजें बताती है। तो एक क्वेश्चन पूछा हुआ है, तो इसमें हम लोग देख लेते हैं। सोफी डिस्क्राइब्ड मीन्स सोफी व्याख्या करती है डेनी कैसी मीन्स डेनी कैसी के बारे में, एज अ यंग मीन्स एक नौजवान के रूप में, ब्राइट मीन्स जो है bright means bright beloved means तेज के, तेज जो है तेज के प्रतिभावान के रूप में, प्रोडिगी मीन्स होता है प्रतिभावान, ब्राइट मीन्स होता है चमकीला, चमकीला मीन्स क्या हो जाएगा यहाँ पर तेज से संबंधित है, मीन्स जो पढ़ने में अच्छा हो और बाकी जो चीजें हो और हर हर फील्ड में जो एक्सपर्ट हो उसी को ब्राइट कर सकते हैं। कहते नहीं कि ब्राइट फ्यूचर होना मीन्स जो है एक अच्छा फ्यूचर होना, तो ब्राइट मीन्स अच्छा भी कर सकते हैं। तो ये हो जाएगा कि जो है Sophie describe Danny Casey, Sophie Danny Casey के बारे में बताती है एज अ यंग एक नौजवान के रूप में, ब्राइट मीन्स जो है जिसका फ्यूचर अच्छा हो, बिलव्ड प्रोडिगी मीन्स प्रतिभा संपन्न, प्रोडिगी मीन्स प्रतिभा संपन्न के रूप में क्या करती है, डिस्क्राइब व्याख्या करती है। He was not so tall, वह अत्यधिक लंबा नहीं है। हैड ग्रीन जेंटल आईज, उसकी आंखें कैसी हैं, हरी और जो है अच्छी आंखें हैं, जेंटल मीन्स नम्र आंखें हैं। His nose was freckled means उसकी नाक चित्तीदार है, फ्रिकल्ड मीन्स होता है चित्तीदार, उसकी नाक चित्तीदार है। एंड टर्न्स अपवर्ड स्लाइटली, और धीरे धीरे से ऊपर की तरफ मुड़ती है, मीन्स धीरे से उसकी नाक क्या होती है, ऊपर की तरफ मुड़ती है। तो प्यारे बच्चों ये तो बात हो गई किसके बारे में कि डेनी कैसी के बारे में जो है इतनी सारी बातें जो है कौन बताया हुआ था, सोफी बताई हुई थी। तो पहला क्वेश्चन उसने पूछा हुआ था कि सोफी किस प्रकार से जो है डेनी कैसी से मिली हुई थी, और उसके दूसरा क्वेश्चन था उसके बारे में जो है सोफी क्या क्या चीजें बताई हुई थी। तो प्यारे बच्चों ये तो हो गया आपका क्वेश्चन नंबर पांच हो गया। क्वेश्चन नंबर पांच फिर से देख लो, इसका एक बार उत्तर फिर से देख लो। Sophie met Danny Casey in the arcade. When Sophie met him, she asked, Excuse me, but are not you Danny Casey? And he looked sort of surprised and he said, Yes, that's right. She asked him for an autograph for little Derek, but he neither had paper nor a pen, so they talked about a bit about clothes in Roy's windows. Sophie described Danny Casey as, as a young, bright, beloved prodigy. He was not so tall, had green and gentle eyes. His nose was freckled and turns upwards slightly. तो प्यारे बच्चों ये हो गया आपका क्वेश्चन नंबर पांच का उत्तर हो गया। तो इस प्रकार से क्वेश्चन नंबर पांच प्यारे बच्चों आपका कंप्लीट हो गया। अब हम लोग बढ़ेंगे क्वेश्चन नंबर सिक्स की तरफ बढ़ेंगे। उम्मीद करते हैं यहाँ तक आपको समझ में आया होगा। अगर कोई समस्या हो तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करिएगा, आपके समस्या का निदान अवश्य दूर करने की कोशिश करेंगे। और हाँ, जो भी बच्चे चैनल पे पहली बार आए चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे, वीडियो को लाइक कर देंगे और Class-12 के सभी बच्चों में शेयर और करेंगे। प्यारे बच्चों ये आपकी जिम्मेदारी है, आपके लिए इतनी मेहनत करते हैं तो आपकी भी जिम्मेदारी बनती है कि सभी बच्चों को, चाहे कोचिंग स्कूल कहीं के भी आपके साथी आ रहे हों, सभी बच्चों में वीडियो को शेयर हाउस करोगे। तो जल्दी से प्यारे बच्चों हम लोग बढ़ते हैं छठे क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, देखते हैं आपका छठा क्वेश्चन है क्या। प्यारे बच्चों यहाँ पर आपको क्वेश्चन नंबर सिक्स दिख रहा होगा, जल्दी से छठे क्वेश्चन को देखिए। What had happened at the meeting place means मिलने के स्थान पर क्या हुआ था। What had happened क्या घटित हुआ था, at the meeting place means मिलने के स्थान पर, मिलने के स्थान पर क्या घटित हुआ था। Did Sophie meet Danny Casey, क्या सोफी डेनी कैसी से मिली थी। वाई आर वाई नॉट, यदि मिली थी तो क्यों मिली थी, कैसे मिली थी, और नहीं मिली थी तो कैसे नहीं मिली थी, इसका आपको कारण देना है। तो सिंपल से प्यारे बच्चों क्वेश्चन नंबर छह पूछा है, what had happened at the meeting place, meeting place पे क्या घटित हुआ था, मींस क्या हुआ था। Did Sophie met Danny Casey, क्या सोफी डेनी कैसी से मिली हुई थी। Why or why not means अगर मिली हुई थी तो क्यों मिली थी, कैसे मिली हुई थी, अगर नहीं मिली हुई थी तो उसको भी आपको रीजन देना है। तो जल्दी से चलते हैं प्यारे बच्चों आपका क्वेश्चन नंबर छह देखते हैं, देखते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स का आपका उत्तर क्या होगा प्यारे बच्चों। क्वेश्चन नंबर सिक्स देखिए प्यारे बच्चों आपका यहाँ पर दिया हुआ है, what had happened at the meeting place means मिलने के स्थान पर क्या घटित हुआ था। Did Sophie meet Danny Casey, क्या सोफी डेनी कैसी मिली हुई थी। वाई आर वाई नॉट, यदि मिली हुई थी तो कैसे मिली थी, क्यों मिली हुई थी, अगर नहीं मिली हुई थी तो क्यों नहीं मिली हुई थी। तो प्यारे बच्चों हम लोग पहले देखते हैं कि मीटिंग प्लेस पे क्या हुआ था, मीन्स मिलने के स्थान पर क्या हुआ था, उसका उत्तर क्या हो जाएगा। At the meeting place means मिलने के स्थान पर she sat down on a wooden bench, वह एक वुडन बेंच पे बैठ गई थी। Beneath her solitary elm means एक जो है एल्म मीन्स सुझाव का वृक्ष होता है, उस पेड़ के नीचे, एल्म वृक्ष के नीचे वह बैठ गई थी। वे लवर्स समटाइम्स केम, जहां पर जो है प्रेमी जोड़े आकर के क्या करते थे, बैठते थे। मीन्स जो है सोफी जाकर के उस पेड़ के नीचे बैठी हुई थी जहां प्रेमी जोड़ी आकर के क्या करते थे, बैठते थे। तो मीन्स यह भी अपनी इमेजिनेशन मान ली थी कि वह जो है डेनी कैसी से प्रेम करती थी और जो है डेनी कैसी उससे एज ए प्रेमी के रूप में मिलने आया हुआ है, ऐसा उसके दिमाग की इमेजिनेशन चल रही थी, कल्पना चल रही थी। फॉर सम वाइल मीन्स कुछ देर वेटिंग के बाद, मीन्स कुछ देर इंतजार करने के बाद, she imagined his coming means वह ऐसा कल्पना करती है कि वह आ रहा है। She watched along the canal, वह जो है कैनल मीन्स नहर से होकर के देखती हैं कि नहर से होकर के आ रहा है। And seeing come out of the shadows, और सीइंग मीन्स दिख रहा है, come out of the shadows means उस छांव में से होकर के आ रहा है। Imagining her own consequent excitement, और यह चीजें कल्पना करके परिणाम स्वरूप वह क्या हो रही है, कंसिक्वेंट मीन्स होता है परिणाम स्वरूप, एक्साइटमेंट मीन्स होता है उत्तेजना, खुशी, परिणाम स्वरूप वह इससे जो है वह खुश हो रही है। Not until some time had elapsed means जैसे ही कुछ समय बीता, इलास्ड मीन्स होता है बीतना, जैसे ही कुछ समय बीता, did she begin balancing against this the idea of his not coming means वह बैलेंस करने लगती हैं, बराबर करने लगती हैं इस विचार को कि वह आ नहीं रहा है।
She feels the pangs of doubt stirring inside her, तो उनके अंदर जो दुविधा आ रही थी इसके लिए वह पैंग्स महसूस करती हैं, अर्थात कष्ट महसूस करती हैं। तो प्यारे बच्चों ये तो हो गया आपका सिंपल सा पहले क्वेश्चन का उत्तर हो गया, what happened what had happened at the meeting place, means मिलने के स्थान पर क्या हुआ, मींस मिलने के स्थान पर वह नहीं आया और जो चीजें हुई जो है उसमें क्या कर रही थी क्या नहीं कर रही थी हमने उसको लिखा हुए दिए हुए हैं। और उसके बाद दूसरा क्वेश्चन पूछा है did Sophie meet Danny Casey, क्या जो है सोफी डेनी कैसी से मिलती है, अगर मिलती नहीं है तो क्यों नहीं मिलती है। तो प्यारे बच्चों इसका उत्तर हम लोग देख लेते हैं। No Sophie did not meet Danny Casey, नहीं सोफी डेनी कैसी से नहीं मिलती है, because क्योंकि ए वाई वाला उत्तर है प्यारे बच्चों आपका वाई जो पूछा हुआ था, because क्योंकि she only imagined his coming, means वह केवल कल्पना के लिए थी कि वह आ रहा था, मीन्स क्योंकि उसने केवल कल्पना किया था कि वह आ रहा था। She was always lost in a dreamy world, क्योंकि वह हमेशा जो है सपनों की दुनिया में खोई रहती है। Where she imagine Casey, where she imagine Casey meeting her, means जहां पर वह यह भी इमेजिन कल्पना कर लेता है कि कैसी उससे क्या किया हुआ है, मिला हुआ है। तो प्यारे बच्चों कुल मिलाकर के उसकी केवल इमेजिनेशन थी, सारी चीजें केवल कल्पनाओं से आधारित थी। तो प्यारे बच्चों ये हो जाएगा इसका उत्तर। फिर से एक बार हम लोग देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर छह का उत्तर क्या होगा, जल्दी से देखते हैं प्यारे बच्चों। क्वेश्चन नंबर सिक्स का उत्तर, At the meeting place, she sat down on a wooden bench beneath a solitary elm where lovers sometimes came. For some while waiting, she imagined his coming. She watched along the canal, seeing him come out of shadows, imagining her own consequent excitement. Not until some time had elapsed did she begin balancing against this idea of his not coming. She feels the pangs of doubt stirring inside her. No, Sophie did not meet Danny Casey because she only imagined his coming. She was always lost in dreamy world where she imagined Casey, uh, meeting Casey meeting her. तो प्यारे बच्चों ये हो गया आपका क्वेश्चन नंबर सिक्स, सिक्स का, मीन्स छठे क्वेश्चन का उत्तर हो गया। अब हम लोग बढ़ेंगे क्वेश्चन नंबर सात की तरफ बढ़ेंगे प्यारे बच्चों, देखते हैं क्वेश्चन नंबर सात और लास्ट क्वेश्चन कौन है। और लास्ट क्वेश्चन पे चलने से पहले एक ही बात कहेंगे, जो भी बच्चे चैनल पे पहली बार आए हैं चैनल को सब्सक्राइब करेंगे, वीडियो को लाइक करेंगे और Class-12 के सभी बच्चों में शेयर और करेंगे। प्यारे बच्चों ये आपकी जिम्मेदारी है। तो जल्दी से हम लोग चलते हैं लास्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, देखते हैं आठ सातवां क्वेश्चन क्या है प्यारे बच्चों। क्वेश्चन नंबर सात प्यारे बच्चों अंतिम क्वेश्चन आपको दिख रहा होगा, ये लास्ट क्वेश्चन है, जल्दी से हम लोग देख लेते हैं लास्ट क्वेश्चन क्या है प्यारे बच्चों। अंतिम क्वेश्चन है what thoughts were, what thoughts means कौन से विचार, वर फ्लोटिंग मीन्स चल रहे थे, in the mind of Sophie means Sophie के मस्तिष्क में, सोफी के मस्तिष्क में कौन से विचार चल रहे थे, while returning in home from meeting place, मिलने के स्थान से जब वह घर पर आ रही थी तो उसके दिमाग में कौन से कौन से विचार चल रहे थे। What did she feel experience on the way, वह उसने रास्ते में क्या महसूस किया या क्या अनुभव किया। तो प्यारे बच्चों इसमें क्वेश्चन पूछा है मिलने के स्थान पर लौटते समय सोफी के दिमाग में क्या विचार चल रहे थे और उसने रास्ते में क्या महसूस किया, क्या अनुभव किया। एक क्वेश्चन नंबर प्यारे बच्चों आपका सात में पूछा हुआ है। तो जल्दी से हम लोग देखते हैं प्यारे बच्चों क्वेश्चन नंबर सात के उत्तर की तरफ हम लोग बढ़ते हैं।
और ये आपका लास्ट क्वेश्चन है। इसके बाद प्यारे बच्चों आपका लैंग्वेज स्टडी बचेगा जो अगली क्लास में करा देंगे। तो फिर ए प्यारे बच्चों language study means multiple choice question, objective type question, objective type question बचेगा जो अगली क्लास में करा देंगे। आज ही आज ही उसकी भी क्लास मिल जाएगी, तो जिससे आपका कंप्लीट हो जाएगा, ये चैप्टर पूरी तरह से कंप्लीट हो जाएगा। इसके साथ साथ यही चैप्टर नहीं कंप्लीट हो जाएगा, प्रोज पोएट्री पूरी तरह से कंप्लीट हो जाएगा प्यारे बच्चों। तो जल्दी से चलते हैं इसके उत्तर की तरफ हम आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर सात प्यारे बच्चों देखिए यहाँ पर क्वेश्चन नंबर सात आपका है, what what thoughts were floating in the mind of Sophie Sophie while returning to home from meeting place. Means क्या विचार उसके दिमाग में चल रहे थे जब वह मीटिंग प्लेस से वापस आ रही थी। What did she feel experience on the way, वह रास्ते में क्या अनुभव करती है और क्या महसूस करती है। तो जल्दी से प्यारे बच्चों हम लोग इसका उत्तर देखते हैं कि इसका उत्तर क्या हो जाएगा। When when Danny Casey would not come, जब डेनी कैसी नहीं आया, सी बीकेम सैड में सोफी क्या हो गई, निराश हो गई, क्योंकि आते हुए उसके एक्सपीरियंस को शेयर करना है ना, तो वही देखेंगे कि when Danny Casey would not come, जब डेनी कैसी वापस नहीं आया, सी बीकेम सैड, वह दुखी हो गई। And it was a hard burden to carry, और इसे सहन करना एक बहुत भारी बोझ था। दिस सैडनेस मीन्स इस उदासी, इस उदासी को सहन करना अत्यधिक बोझ था। She thought thought of her family of course, वह वास्तव में अपने परिवार के बारे में सोच रही थी। विल डाउट हर, जो उसके ऊपर क्या कर रहे थे, संदेह कर रहे थे। As they always doubted her, means वे जैसा कि हमेशा उसके ऊपर संदेह किए हुए थे, मीन्स जैसा कि उसके ऊपर हमेशा संदेह किए हुए थे, अगर मैं ऐसे ही जाऊंगी तो आज भी क्या करेंगे, संदेह करेंगे। But she will have and hold up her head remembering how it was, लेकिन वह अपना सिर को ऊंचा रखेगी कि यह याद करके कि कैसे उन दोनों के बीच में रिश्ता था। आगे देखते हैं, सी इमेजिन्स, वह कल्पना करती है, the slow walk home means धीरे धीरे घर जा रही है, एंड जियोफ्स डिसअपॉइंटेड फेस, और जियोफ के निराशाजनक चेहरे को, when she tell him, zero Geoff का निराशाजनक चेहरा हो गया, when she tell him means जब वह उससे बताती है, जब जो है उससे बताती है तो उसका चेहरा निराशाजनक हो गया। He did not come he did not come that Danny, then he will fly out and slam the door. He did not come out, वह बाहर नहीं निकलेगा। That when she tell him, अगर he did not केम, वह बाहर नहीं आएगा, that Danny had then he will fly out and slam the door. यहाँ डेनी हट जाएगा प्यारे बच्चों, डेनी नहीं होगा। He did not come and then he will fly out, उसके बाद फिर वहां से वह हट जाएगा, एंड स्लैम द डोर, और दरवाजे को बंद कर देगा। तो दैट डेनी हट जाएगा प्यारे बच्चों, दैट डेनी हट जाएगा। He did not come that Danny means, अब ये नहीं नहीं सही है, he did not come that Danny means वह डेनी नहीं आया, मीन्स जब जियो जियोफ को जो है उसकी बहन सोफी यह बताएगी कि जब डेनी नहीं आया तब उसका भाई क्या करेगा, and then he will fly out, फिर वह वहां से निकल जाएगा, मीन्स उसका भाई वहां से निकल जाएगा, एंड स्लैम द डोर, और दरवाजे को क्या करेगा, पीटते पीटेगा, दरवाजे को पीटते हुए धमाक से वह क्या कर जाएगा, वहां से निकल जाएगा।
ये तो हो गया प्यारे बच्चों जो पहला क्वेश्चन पूछा हुआ था। अब जो इसमें दूसरा क्वेश्चन पूछा हुआ है उसका उत्तर क्या हो जाएगा? Coming through the arcade, arcade से आते हुए, बाजार से आते हुए, she pictured him again outside Roy's, means वह अपने आप की तस्वीर, उसी तस्वीर को याद करती है जो रॉयस जो है रोड पर उसकी थी। किसके साथ? डेनी कैसी के साथ। कहाँ पर थी? इमेजिनेशन में थी, उसकी कल्पना में थी। तो प्यारे बच्चों इसका फिर से हम लोग एक बार उत्तर देख लेते हैं, इसका उत्तर देखते हैं क्या हो जाएगा। When Danny would not come, she became sad, and it was a hard burden to carry this sadness. She thought her family, of course, will doubt her as they always doubted her, but she will have to hold up her head, remembering how it was. She imagines the slow walk home and Geoff's disappointment, disappointed face when she tell him he did not come that Danny, and then he will fly out and slam the door. Coming through the, uh, arcade, she pictured him again outside Roy's. तो प्यारे बच्चों ये हो गया आपका क्वेश्चन नंबर सात का उत्तर हो गया। इस प्रकार से आपका सभी long answer type question complete हो चुका है। अब इसका केवल बचा है आपका मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन बचा हुआ है। तो प्यारे बच्चों इसका मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन बचा है जो अगली क्लास में आपका कवर कर देंगे मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन। बाकी आपका प्रोज और पोएट्री पूरा सेक्शन कंप्लीट हो चुका है। विस्तार में तीन चैप्टर कंप्लीट हो चुका है और तारीख आज तेईस तारीख है। तेईस तक तेईस तारीख तक प्यारे बच्चों इतना कंप्लीट हो चुका है। तो बाकी जो बचा हुआ है उसे भी जो है जल्दी से कंप्लीट कर देंगे। मीन्स पंद्रह सितंबर तक आपका फर्स्ट पेपर पूरी तरह से कंप्लीट हो जाएगा। फिर उसके बाद जो ग्रामर की टॉपिक बची है प्यारे बच्चों उसे कंप्लीट करेंगे। और उम्मीद करते हैं आपको वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई होगी तो वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और Class-12 के सभी बच्चों में शेयर और करिएगा। प्यारे बच्चों ये आपकी जिम्मेदारी है। और इसके साथ साथ प्यारे बच्चों यदि आपका अभी तक कुछ भी छूटा हो, जहां तक आपका कंप्लीट हो चुका है, मीन्स आपका आठ चैप्टर प्रोज हो चुका है, मीन्स आठवां चल रहा है, खत्म होने वाला है। आठ chapter prose means prose complete हो चुका है, पोएम कंप्लीट हो चुकी है और विस्तार तीन चैप्टर कंप्लीट हो चुका है। तो यदि इसमें से आपका कहीं पूरा ना हो, कहीं छोटा हो, तो आप चैनल की प्लेलिस्ट में जाकर के UP board class twelfth English new syllabus करके, करके आपकी प्लेलिस्ट बनी है, आप वहां से जाकर के पूरा कर सकते हैं। तो प्यारे बच्चों इन्हीं शब्दों के साथ आज की क्लास समाप्त करते हैं। मिलते हैं कल की क्लास के साथ, इसके जो है मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन के साथ। तब तक आप लोग अपना ध्यान रखिए।